तो तब तक इंसान रहेगा जब तक यह बिजनेस चलेगा, जो कि water plant business. तो इंसान जब भी ट्रेवल करता है तो वो पानी की पाउच या फिर पानी की बोतल जरूर लेता ही है। तो ज्यादातर दुकानों पर बिस्लरी की बोतल ही मिलती है, क्योंकि बिस्लरी आज के टाइम पे एक ब्रांड बन चुका है। तो आप भी पानी की पाउच या फिर पानी की बोतल का बिजनेस करने की सोच रहे हो तो यह बिजनेस आपके लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है। इस बिजनेस में इन्वेस्टमेंट तो है लेकिन प्रॉफिट भी बहुत ही ज्यादा है। अगर आप पानी की पाउच, पानी की बोतल बनाने का बिजनेस करना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। इस वीडियो में आपको सारी डिटेल बताने जा रहा हूं। आप पानी की पाउच बनाकर बेचने पर कितना प्रॉफिट होगा, पानी की बोतल बनाकर बेचने पर कितना प्रॉफिट होगा, पानी की पाउच और पानी की बोतल का बिजनेस कैसे खोलें, इस बिजनेस में कितना खर्चा आएगा, यह सारी मशीनें कहां से मिलेंगी और सारी ट्रेनिंग आपको कहां से मिलेगी, इस बिजनेस में कौन से कौन से लाइसेंस चाहिए होते हैं। इस वीडियो में आपको पानी की पाउच और पानी की बोतल बनाने की सारी डिटेल मिल जाएगी और आपको मार्केट में किस तरीके से सेल करना है मैं आपको सब कुछ बता दूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलो स्टार्ट करते हैं पानी की पाउच से। तो ये देखो, इस तरीके से मशीन से पानी की पाउच बनाई जाती है। यह मशीन एक घंटे में पच्चीस सौ से तीन हजार पानी की पाउच बना देती है, जो कि एक दिन में अगर इस मशीन को दस घंटे भी चला लेते हो तो पच्चीस हजार से तीस हजार पानी की पाउच बना देगी, जो कि ऑटोमेटिक होती है, जो कि ऑटोमेटिक पानी की पाउच पैक करती है। अब बात करें एक बोरी पानी की पाउच कितने रुपए में बनकर तैयार हो जाती है, जो कि एक बोरी में सौ पानी की पाउच होती है, किसी किसी में अस्सी भी होती है, वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितने पाउच की बोरी बनाना चाहते हो। तो जो सौ पानी की पाउच की एक बोरी होती है वो है पैंतीस रुपए की बनकर तैयार हो जाती है। जैसे कि बिजली का खर्चा, पॉलीथीन और मजदूरी काट के, सारा खर्चा काट के पैंतीस रुपए की बनकर तैयार हो जाती है। अब बात करें आपको माल को सप्लाई कैसे करना है, तो माल को सप्लाई करने के लिए आपको होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर बनाने होंगे। जब आप होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर बना लेते हो तो आपको डायरेक्ट माल को होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर के पास सेल करना है, फिर आगे वो सेल करता रहेगा। अब चलो मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूं। आपने मार्केट में कम से कम, मैं कम से कम बता रहा हूं आपको, आपने मार्केट में कम से कम पांच होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर भी बना लिए, पांच होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर, और एक होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर के पास आप ना सौ से डेढ़ सौ बोरी भी एक दिन की सेल कर लेते हो, तो पांच होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर के पास आप पांच सौ बोरी भी सेल कर लेते हो। मैं कम से कम बता रहा हूं आपको, वो तो मैं आपको अभी छोटे लेवल का बता रहा हूं, आप बड़ी लेवल पे पहुंच जाओगे फिर तो आपकी बोरियां बहुत ही ज्यादा सेल होंगी। ये मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूं। अगर एक होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर सौ बोरी भी ले लेता है तो पांच होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर पांच सौ बोरी ले लेंगे एक दिन की। अब एक बोरी पे आपको कितना प्रॉफिट होगा, एक बोरी पे आपको बीस रुपए का प्रॉफिट होगा। एक बोरी आपको पैंतीस रुपए की बनकर तैयार हो रही है, वो भी सारा खर्चा काट के आप उसे पचपन रुपए की सेल करोगे तो आपकी पांच सौ बोरी ऑल सेल हो जाएंगी एक दिन में। अब आप कैलकुलेट कर सकते हो आपकी पांच सौ बोरी पे आपको एक दिन का दस हजार रुपए का प्रॉफिट होगा। ये तो मैं आपको एक छोटे लेवल का एग्जांपल बता रहा था, वो तो फिर आपकी जब आप बड़ी लेवल पर काम करने लगेगा, ज्यादा बोरियां आपकी सेल होने लगेंगी, फिर तो आपके ज्यादा प्रॉफिट होने लगेगा, वो भी एक दिन का ही। और मैं आपको लास्ट में ये भी बताऊंगा आप इसी छोटी सी फैक्ट्री को बड़े लेवल पर कैसे ले जा सकते हो। बिसलेरी है, एक्वाफिना, किनले, हिमालय, इसी तरीके से आप भी अपनी पानी की पाउच और पानी की बोतल का ब्रांड बना सकते हो। अगर एक बार ब्रांड बन गया फिर तो
पैसा ही पैसा होगा।
तो लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा आपको इसी छोटी सी फैक्ट्री को बड़ी लेवल पे कैसे ले जाना है और आपको अपना ब्रांड कैसे बनाना है। तो चलो अब बात करते हैं पानी की बोतल कैसे बनाई जाती है। तो पानी की बोतल इस तरह की मशीन से बनाई जाती है। यह छोटे छोटे कैप्सूल होते हैं, इन कैप्सूलों को इसी मशीन में गर्म करने के लिए लगा दिया जाता है। इस कैप्सूल को इस मशीन में दोनों तरफ से आंच लगती है, जिससे यह कैप्सूल पूरी तरह से गर्म हो जाता है। गर्म होने के बाद फिर इस कैप्सूल को इस अगली मशीन में बोतल बनाने के लिए लगा दिया जाता है। अब ये जो बोतल है वो मात्र एक से दो सेकंड में बनकर तैयार हो जाती है। अब बोतल बनाने के बाद आरओ का फिल्टर हुआ पानी भरा जाता है। अब देखो इस मशीन से भरा जाता है आरओ का फिल्टर हुआ पानी, जो कि पहले बोतल को पानी से साफ किया जाता है। अच्छी तरीके से साफ हो जाने के बाद फिर इन बोतलों में पानी भरा जाता है। पानी भरने के बाद फिर इन बोतलों में ढक्कन लगाया जाता है। ढक्कन लगाने के बाद फिर आपको सारी बोतलों में अपने ब्रांड का स्टिकर लगाना होता है। सारी बोतलों में स्टिकर लगाने के बाद इस गर्म गैस मशीन से बोतलों में लगे हुए स्टिकर को अच्छी तरीके से चिपकाया जाता है और चिपकने के बाद फिर बोतलों की क्रेट बनाई जाती है। क्रेट बनाने के लिए बोतलों को इस तरह की पन्नी में रखा जाता है। रखने के बाद इस गर्म गैस मशीन से पन्नी को बोतलों से चिपका दिया जाता है और जो बोतल की क्रेट है वो बनकर तैयार हो जाती है मार्केट में सेल करने के लिए। अब बात करें अगर आप इस बिजनेस को स्टार्ट करते हो तो आपको कौन से कौन से लाइसेंस बनवाने होंगे। तो इसके लिए आपको food safety and standard authority of India से लाइसेंस लेना पड़ेगा, बी I S licence लेना पड़ेगा, एनओसी सर्टिफिकेट, ट्रेडमार्क पंजीयन और मिनरल वाटर की गुणवत्ता परीक्षण की रिपोर्ट होना अनिवार्य है। अब बात करें यह बिजनेस आपका कितने रुपए में स्टार्ट हो जाएगा, तो जो पानी पैकिंग मशीन है वो आपकी डेढ़ लाख रुपए तक की आ जाएगी। उसके बाद जो फिल्टर आरओ है वो आपका आ जाएगा एक लाख रुपए का। तो अब ये दोनों चीज हो गई आपकी ढाई लाख रुपए की। अब बात करें पानी की बोतल भरने वाली मशीन कितने की आएगी, तो पानी की बोतल भरने वाली मशीन आएगी आपकी आठ लाख रुपए की। तो ये तीनों चीज मिलाकर हो गए आपके साढ़े दस लाख रुपए। अब बात करें बोतल बनाने वाली मशीन, तो बोतल बनाने वाली मशीन आएगी आपकी साढ़े चार लाख रुपए की। तो ये टोटल हो गए आपके पंद्रह लाख रुपए। तो आप बोतल बनाने वाली मशीन ले भी सकते हो, नहीं भी ले सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि बोतल बनाने वाली मशीन है उसे तो आप बाद में ले सकते हो जब आपका बिजनेस बड़ा हो जाए। अभी तो आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, अभी तो आप डायरेक्ट फैक्ट्री से बोतल ले सकते हो जो कि बहुत ही सस्ते रुपए में मिल जाती है। अब आपको लाइसेंस भी चाहिए, उसमें भी खर्चा आएगा और इस बिजनेस के लिए अच्छी खासी जगह भी चाहिए और डिलीवरी करने के लिए पानी बोतल की पाउच के लिए चार पहिया वाहन भी चाहिए और आपको छह सात लड़के भी चाहिए, क्योंकि एक लड़का तो आपकी पानी की पाउच पैकिंग मशीन के लिए चाहिए और कम से कम तीन चार लड़के पानी की बोतल पैकिंग मशीन में लगेंगे और दो लड़के पानी की पाउच और बोतल को डिलीवरी करने के लिए चाहिए। तो कम से कम आपको सात लड़के तो चाहिए ही। इसमें आप कुछ चीजें किराए पर भी ले सकते हो, जैसे कि चार पहिया वाहन हो गया और बोतलें तो आप फैक्ट्री से भी ले सकते हो, जिससे आपका कुछ पैसा बच जाए। जब आपका बड़ा बिजनेस हो जाए आप तब इस इन चीजों को ले सकते हो। तो आप इस बिजनेस को स्टार्ट करते हो तो आपका इस बिजनेस में टोटल खर्चा आने वाला है जो कि पंद्रह से बीस लाख रुपए, पंद्रह से बीस लाख रुपए में यह बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा और आप इस बिजनेस के थ्रू मंथली अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। इस बिजनेस में इतना प्रॉफिट है, इतना प्रॉफिट किसी भी बिजनेस में नहीं है। तो अभी तो मैंने आपको अभी छोटे लेवल का बिजनेस बताया है और छोटी छोटी मशीनें भी बताई हैं आपको। अगर आप इस बिजनेस में धीरे धीरे सक्सेसफुल हो जाते हो तो फिर आप बड़ी फैक्ट्री भी खोल सकते हो और बड़ी मशीनें भी लगा सकते हो और आप अपना ब्रांड भी बना सकते हो, जैसे कि बिसलेरी है, एक्यूफीना, किनली, हिमालय, इसी तरीके से आप भी अपना ब्रांड बना सकते हो और मंथली लाखों करोड़ों रुपए कमा सकते हो। अब मैं आपको बता दूं, पहली बार आपको बड़ा बिजनेस स्टार्ट करना है या फिर छोटी लेवल से, तो मैं आपको बता दूं आप कौन सा भी बिजनेस स्टार्ट करो, पहले आप छोटा बिजनेस स्टार्ट करो, एकदम बड़ी फैक्ट्री नहीं खोलो, क्योंकि पहले नॉलेज लो, अपनी पहचान बनाओ, नॉलेज लेते लेते धीरे धीरे उस बिजनेस को बड़े लेवल पे ले जाओ। पहली बार में ही बड़ा बिजनेस करने की मत सोचो, अगर आपका बिजनेस नहीं चला तो आपको बहुत बड़ा लॉस भी हो सकता है। तो मैं आपको इतना बताना चाहता हूं, आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट करो पहले उसकी फुल्ली नॉलेज ले लो, उसके बाद ही स्टार्ट करो। अब मैं आपको यह भी बता देता हूं आपको यह सारी मशीनें कहां पे मिलेंगी। तो आपको यह सारी मशीनें इंडिया मार्ट पे मिल जाएंगी, आप इंडिया मार्ट पे यह सारी मशीनें ले सकते हो। तो चलो अब मैं आपको यह भी बता देता हूं, पानी की पाउच और पानी की बोतल का बिजनेस जब आपका बड़ी लेवल पे पहुंच जाता है, आप बड़ी फैक्ट्री स्टार्ट कर लेते हो, बड़ी बड़ी मशीनें ले लेते हो, तो आपको अपना ब्रांड फेमस कैसे करना है, तो आपको कुछ इस तरीके से करना है। तो जैसे कि अभी के टाइम पर सोशल मीडिया का यूज हर कोई करता है, आप सोशल मीडिया के थ्रू अपना ब्रांड फेमस करवा सकते हो, आप अपने ब्रांड का एड चलवा सकते हो। आप जितना ज्यादा एड चलवाओगे आपका ब्रांड उतना जल्दी फेमस होगा, क्योंकि आज की दुनिया में हर कोई चीज एड देखकर ही खरीदता है। जैसे कि इंसान को जिस चीज का एड ज्यादा दिखाई देगा इंसान उसी चीज को ज्यादा खरीदेगा। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, एक दुकान पर दो चीज रखी हुई है, एक का इंसान ने एड देख लिया, एक का एड नहीं देखा है, तो इंसान उसी चीज को खरीदेगा जिसका एड देखा है, और दूसरी चीज से तो ये कहेगा ये तो लोकल है, क्योंकि इंसान को उसी चीज का पता है जिसका एड देखा है, जिसका एड नहीं देखा है उसे तो वो हमेशा लोकल ही समझेगा। इसलिए ज्यादातर चीजें हमेशा एड से ही फेमस होती हैं। आप जितना ज्यादा सोशल मीडिया पर एड चलाओगे आपकी चीज उतनी जल्दी फेमस होगी और एक दिन ब्रांड बन जाएगी। तो चलो वीडियो को एंड करते हैं। ऐसे ही न्यू न्यू business idea चाहिए, फुल नॉलेज चाहिए तो आप अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो और आपको कुछ डाउट हो तो कमेंट में पूछ सकते हो।